मैं अभी गई कॉंप्लेक्स में कुछ समान लेकर आई और इस सब्जी आज के लिए रख डेख्टों मैं कप्रे चेंज कर देख्टी हूं बहुत ज्यादा कड़े अबनाना पड़ता है वह पंखा चालू करिया अब्रा मस्किल है गर्मी बहुत आता है कि अधर और मैं पॉंप्लेस टेख्टी तो बच्चों ने केड बनाया है तो टेस्ट करते हो कैसा है मैं इसको काट कर टेस्ट करती हूं एक मिनट अच्छा इसका टेक्च्चर विलरा बहुत अच्छा है अभी टेस्ट करती कैसे हैं इन्हें बच्चों ने बनाये बाद कि के अच्छा एख जाओ कि तो मैं मार्केट गए थी और मैं southwest समान मार्केट मैं Пр pendu कोमप्लेक्स गए थी हमारे अज़र में चोटो तो दुकान रहते हैं तु सिमें गई थी इसको लगता है ममी कहाँ चली गई ती और बिलकुल पास में बैठती है तो नहीं हट रही थी तो मैंने शुचा कि फरो जाने दूँ तो मैंने बाई सोबर कर दिया और पीला कलर देखने में पीला है लेकिन और एक में पीला मिक्स होड़ा है तो यह और पीला है और दूसरा तो दूसरे हाथ में मेरा है तो पिंक कलर का लेकर आई थी एह मुझे कितना भी लोग पता ही नहीं चलता कहां गुम हो जाता है एह हुआ सेब्टी पीन हुआ कि छोटे-चोटे क्लिप वेगरा गुम हो जाते हैं बहुत जल्दी और एक बिंदिया छोटी-छोटी बिंदिया ह है ऐसे बिंदिया था मेरे पास बढ़ा था लेकिन इस बहुत छोटा है बहुत सुन्दर लगता है कोई भी लगा सकता है तो यह मैं ले ली अच्छा लग रहा है ना ठीक लग रहा है और मैं प्रांचर को बोडिंग वित कैमरा नजदीक लाओ खुछ दीखी नहीं रहा है बहुत सुन्दर लग रहा था बिंदिया लगाने के बाद अब छोटे-छोटे बिंदिया है और वहां से आने के बाद मैं ठक गई थी फिर मैंने जल्दी से कप्रे चेंज के और बैठ गई बेड़े जाने के बाद बच्चे कीचन में ड़ लगता है लेकिन नुनोने केक बनाया था अच्छा बनाया था लेकिन और हमारे कॉम्प्लेक्स में पनी नहीं देते केरी और अभी मैं कीचन में आगे हूं और यो को खाना देने उसके लिए अंडा उबाली थी तो यह अंडा मैं छील कर उसको दे देती हूं क्योंकि वह मेरे आगे पीछे घूम रही है उसको बहुत तेज भूक लगी है और यह दिखिए नीचे मेरे पैरों के पास आकर बैठी ह हुए हटेगी नहीं क्योंकि इसको तेज भूक लगी है जब तक यह खा नहीं लेगी है कि बहुत प्यारी लगती है जहां भी मैं जाती हूं किचन में अगर मैं काम करती रहू तो या तो एक किचन के दरवाजे पर बैठी रहती है या फिर मेरे पैर के पास तो भी बस बेटा है बहुत प्यार करते हूं सब बहुत प्यारी है और और सबसे ज़्यादा सबका ख्याल रखते है कोई बाहर नहीं जा सकता है इसे छोड़ कर इसे भी सब के साथ जाना ही होता है तेरे कि कितना देख रही है और जब तक मैं हटूंगी नहीं यह मूँ नहीं लगाएगी मैं अपने हाथों से इसको खिला रही हूँ टेस्ट करो मैं जब जाओंगी तभी यह खाएगी मेरी प्यारी बच्ची और जब मैं इसको लाया थे तो बहुत ही छोटी थी मात्र 45 डेज की थी और अभी मैंने चने भी गोय थे तो उबाल लिये हैं तो मैं उस चने को साफ नहीं किया था बस इसको फुला कर और उबाल लिये थे अभी मैं इसको साफ करके इसमें मिटी तो अलग हो गये थे लेकिन इसमें चोटे-चोटे वह डंठल जो चने के जार के होते हैं वह थे तो मैं इसको सबजी बनाना है मुझे आद चने की तो मैं बस इसको साफ कर ले रही हूं और फ और मेरा काम भी हो जाता है, जैसे सबजी काटना, या कुछ भी किचन का काम में ज्यादा तर वेडरूम में ही करती हूँ, बस जो बना, अब किचन में हुँ और यह मैंने डाल दिया है चनल और सब्जी एक या दिखाओ मैं जैसे सभी बनाते हैं वैसे ही बनाया है अज मन भी नहीं हो रहा था कि यह करके मैं वो बताऊं और इस चने की सबजी कुछ अलग नहीं है वही जो सबके घरों बन दी है वैसे ही बनाया है हाई हेलो नमस्ते कैसे आप सब मेरा कीचन का काम हो गया है और बस अभी मैं कीचन से आकर जस्ट बैठी ही थी हाई हेलो नमस्ते कैसे आप सब मेरा कीचन का काम हो गया है और बस अभी मैं कीचन से आकर जस्ट बैठी ही थी तो बस आज का वीडियो यहीं तक और प्लीज मेरे चैनल को सपोर्ट करें